खुलासा में आपका स्वागात है मैं हूँ प्रशान ज्या राजदानी पटना से सटे दुलहिन बजार थाना इलाके के इनखा भीम्चक पंचायत से एक बरी ख़वर सामने आई है जहां अपराधियों ने चुनाव खत्म होते ही एक बरी घटना को अंजाम दिया है पटना पुलिस चुनाव से उबर भी नहीं पाई थी कि बेखौफ अपराधियों ने दुलहिन बजार के पुर्मुख्या संजे बर्मा को मानिंग वाक के दोरान गोली मार दी है पुर्मुख्या को अनन फानन में इलाज के लिए अस्पताल ले जाये गया जहां डॉक्टरों ने संजे बर्मा की मौत हो जाने की पुष्टी कर दी है इस घटना से इलाके में दहशत के साथ ही लोगों में अकुरूश है देखे बेटा से मौत संजे कुमार की ये खास रिपोर्ट आज सुबर दुलीन बजार के एनखा भेमनी चक पंचायद के पुर्मुख्या को अपराधियों ने मौर्णिंग वाक के दोरान गोली मार दी दरसल रोज की तरफ पुर्मुख्या संजे वर्मा मौर्निंग वाक के लिए घर से बाहर निकले ही थे कि घाट लगाए अपराधियों ने संजे वर्मा पर अटैक कर दिया गोली लगने की खबर सुनते ही परीजनों में कोहराम मच गया मिली जानकारी के मताबिक संजे वर्मा रोज के तरह अपने कुछ साथियों के साथ गाउं के बाहर मौर्निंग वाक कर रहे थे इसी दोरान मोटर साइकल सवारदो की संख्या में आए बेख़ौफ अपराधियों ने पीछे से पीठ और सिड में गोली मार दी गोली लगते ही संजे वर्मा गिर पड़े उनके साथ मौर्निंग वाक कर रहे लोगों में अफ़रा तफ्री मच गई लोगों ने ततकाल संजे वर्मा को गंभीर अवस्था में नीजी अस्पताल में भरती कराया डॉक्टरों ने बहतर इलाज के लिए उनको पटना रेफर कर दिया लेकिन इलाज के क्रम में ही उनकी मौत हो गई इस घटना से गाउं में मातम का मौहौल है बताते चले कि दुलीन बजार प्रखंट के एंखा भीमनी चक पंचायत के पंदे साल से लगातार मुख्या रह चुके थे फिलहाल घटना का कारण सबस्ट नहीं हो पाया है इस अस्पताल में उनकी मौत हुई है पोस्ट मार्टम उनका हो गया है गिरफतारी शिगर हम लोग लगे हुए हैं की जाएगी घटना की चानकारी मिलते ही मौके पर पहुँची पुलिस चार्च करने में चुट गई है खुलासा के लिए शुदी प्रिया के साथ बेटा से मृतुन जे कुमार की रिपोर्ट हमारे साथ बने रहने के लिए हमारे चैनल खुलासा मीडिया को कीजिए सब्स्राइब अजयादे नमेश्कार